नमस्कार, मिशन ज्ञान से मैं आशुतोष, राजस्थान सरकार और वेदांता के सीएसआर इनिशिएटिव E-KAKSHA में आपका स्वागत करता हूं। पिछले क्लास में आपने जाना था कि सार्थक अंकों को किस प्रकार से जोड़ा या फिर घटाया जाता है। आज की क्लास में बात करने वाले हैं सार्थक अंकों के गुणा और उनके भाग की। यदि हम बात करें सार्थक अंकों के गुणा की तो देखिएगा, पहले योग में आपने क्या जाना था कि जो नंबर हम यहाँ पे देख रहे हैं, जो नंबर हम यहाँ पे जोड़ रहे हैं या फिर घटा रहे हैं, उनमें दशमलव के बाद में जिसमें न्यूनतम अंक है उतने ही क्या होने चाहिए, परिणाम में होने चाहिए। अब यहाँ पे यदि बात आती है तो यहाँ पे कौन सा नियम लगता है, ध्यान दीजिएगा। मान लीजिए दो नंबर को हम जोड़ रहे हैं, दो नंबर को यदि हम गुणा कर रहे हैं, यानी कि दो संख्याओं को गुणा किया जा रहा है। यदि दो संख्याओं को गुणा किया जा रहा है तो आप दोनों संख्याओं में देखेंगे कितने कितने सार्थक अंक हैं। अब जिसमें न्यूनतम सार्थक अंक होंगे उतने ही किस किसमें होने चाहिए भाई, मेरे परिणाम में होने चाहिए। यदि उदाहरण के तौर पे देखा जाए तो मान लीजिए आपके सामने लिखा हुआ है दो दशमलव पाँच को गुणा करना है आपको एक दशमलव दो पाँच से गुणा करना है। जैसे ही आप दोनों को गुणा करते हैं तो आप पाते हैं कितना आता है, इकतीस सौ पचास और दो जीरो तीन जीरो तीन स्थान छोड़ के यहाँ पे क्या लग जाएगा, दशमलव लग जाएगा। ठीक है जी। लेकिन आप एक चीज़ यहाँ पे देख पाते हैं क्या कि सर यदि इस वाली संख्या में देखा जाए तो सार्थक अंक कितने आ रहे हैं, तो आप बोलेंगे दो गैर शून्य हैं तो दो सार्थक अंक। अच्छा यहाँ पे कितने आ रहे हैं, तो आप बोलेंगे सर यहाँ पे तीन सार्थक अंक आ रहे हैं। पक्की बात है। अच्छा एक चीज देखना, अब दोनों में से जो न्यूनतम सार्थक अंकों की संख्या है वो कितनी है, तो आप बोलेंगे सर दो है। पक्की बात है। ठीक है, तीन हो सकती है क्या? नहीं, क्योंकि तीन न्यूनतम नहीं है, दो न्यूनतम है। तो अब जो रिजल्ट हमारे पास में यहाँ पे आया है उसमें भी कितने सार्थक अंक होने चाहिए जो कि यहाँ पे मिनिमम थे, तो कितने हैं भाई मेरे, दो हैं। तो यदि मैं इसको लिखना चाहूँ, यदि मैं इसको लिखना चाहूँ three point one two five को, तो वहाँ पे दो सार्थक अंकों के लिए मैं क्या लिखूंगा, तो आप बोलेंगे सर वो दो सार्थक अंकों के लिए सिर्फ इतना लिखने से काम बन जाएगा, कितना, 3.1, यानी कि 3.1 लिखने से काम चल जाएगा, क्योंकि 3.1 लिखते हैं तो कितने सार्थक अंक हो गए हमारे यहाँ पे, दो सार्थक अंक हो गए। ठीक है जी। तो यही बात बोली गई है कि परिणाम में सार्थक अंकों की संख्या उतनी ही होनी चाहिए जितनी न्यूनतम सार्थक अंक वाली संख्या में होती है। परिणाम में सार्थक अंकों की संख्या उतनी ही होनी चाहिए जितनी न्यूनतम सार्थक अंक वाली संख्या में होती है। एग्जाम्पल आपके सामने वही दिया हुआ है, 2.5 में केवल दो सार्थक अंक हैं। ठीक है, इसलिए परिणाम में भी क्या होने चाहिए भाई मेरे, यहाँ पे दो ही सार्थक अंक होने चाहिए, जो कि आपको नजर आ रहे हैं 3.1, 3 और 1 क्या है यहाँ पे सार्थक अंक है।
ये था क्या यहाँ पे गुणा का एग्जाम्पल। इसी तरीके से कोई सा भी एक आप भाग का एग्जाम्पल लेकर के कर सकते हैं। पाठ्य पुस्तक के पीछे भी क्वेश्चन है, जब मैं आपको वहाँ पे कराऊंगा तो वहाँ पे आपको पूरे क्वेश्चन में करा दूंगा, ठीक है जी। तो ये सब था क्या यहाँ पे कि सार्थक अंकों में हम किस प्रकार से योग संक्रिया, घटाव संक्रिया और गुणा भाग लगा सकते हैं। अगली क्लास में हम पढ़ेंगे कि संख्याओं को किस तरह से राउंडिंग ऑफ किया जाता है, ठीक है जी, यानी संख्याओं का निकटतम मान कैसे निकाला जाता है। तो जुड़े रहिए मिशन ज्ञान के साथ में, मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।